नमस्कार। Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम इस वीडियो में एक ऐसा दिव्य शक्ति का वीडियो दे रहा हूँ जो कि आप सुनकर हैरान हो जाएँगे। तो मित्रों, वशीकरण, आकर्षण, सम्मोहन अपने ही शरीर के अंदर यह दिव्य गुण छुपा हुआ है, तो हम इसे कैसे प्रकट करें, जागृत करें, ताकि यह शक्ति वशीकरण बन जाए, सम्मोहन बन जाए, आकर्षण बन जाए। तो मित्रों, हम बहुत पहले एक संत से मिले हुए थे, तो मैंने कुछ कहा उनसे कि कुछ हमको हमको विद्या दीजिए जो कि आकर्षण हो, सम्मोहन हो, वशीकरण के रूप में हो। तो उन्होंने यह बात बताया था, लेकिन इस बात पर हमें यकीन नहीं हो रहा था। लेकिन अचानक एक दिन हम एक पुस्तक पढ़ रहे थे, उस पुस्तक के अंदर यह दिव्य गुण लिखा हुआ था। तब हम उस बात पर यकीन किए, तब हम आपको यह जो है वीडियो दे रहा हूँ। तो मित्रों, आप भी जो है विश्वास नहीं करेंगे कि ऐसी जो है अपने शरीर से कैसे बिना तंत्र मंत्र टोटका का वशीकरण, आकर्षण, सम्मोहन कैसे प्रकट होगा। लेकिन मित्रों, हकीकत है। एक मैं छोटा सा उदाहरण बता रहा हूँ। उन्होंने बहुत उदाहरण हमको बताए थे, लेकिन हम एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूँ। तो मित्रों, आज हम जो यह दिव्य शक्ति की बात कर रहा हूँ, ये सभी जीवों के अंदर है और सबसे ज़्यादा मनुष्य के अंदर है। तो मित्रों, ये विश्वास के लिए और नज़र को खोलने के लिए यह बात मैं बता रहा हूँ। मित्रों, अगर कुत्ता को आप जानते हैं, अगर कुत्ते का कोई कुत्ता काट लेता है या किसी चीज़ से उसकी चोट लग जाती है, कट जाता है तो वह चाट चाट कर अपने कटे हुए स्थान को अच्छा कर लेता है, उसमें कोई ट्रीटमेंट की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगर वही घाव हो जाए, कट जाए और उसके चाटने वाले जगह पर वो न हो, उसका जीभ वहाँ तक न पहुँच पाए तो वह कुत्ता धीरे धीरे कीड़े पड़ जाएँगे, मर जाएगा। तो मित्रों, यह जो है मनुष्य के थूक यानी लार, जो हम लोग मुँह में थूक देते हैं, लार है, इसके अंदर दिव्य गुण भरा हुआ है। और बहुत से बात उन्होंने बताया था, लेकिन वह सब प्रमाण मैं दूँगा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो समझदार व्यक्ति इसको समझ लेंगे। तो आज हम अपने ही थूक की, अपने ही लार की यह दिव्य गुण बता रहा हूँ। तो मित्रों, अगर शरीर में कहीं फोड़ा हो गया है, अगर कट गया है, अगर आदमी चाट नहीं सकता है तो इस थूक को बार बार लगाने से बिना ट्रीटमेंट का यह घाव या कटा हुआ स्थान ठीक हो जाता है। थूक के अंदर अति गुण भरा हुआ है। तो मित्रों, इसी थूक के द्वारा आज हम आपको वशीकरण, आकर्षण, सम्मोहन शक्ति को जागृत करने के लिए, इसको प्रकट करने के लिए मैं बता रहा हूँ। तो मित्रों, अगर आप चाहते हैं कि हम अपने शरीर से ही दिव्य शक्ति को पैदा करें तो आप कर सकते हैं। तो मित्रों, इसके लिए सुबह बिस्तर पर से उठते ही अपने बेड पर बैठे बैठे अपने थूक को निकालिए और आज्ञा चक्र पर लगाइए। यह सुबह उठकर बेड पर बैठे बैठे थूक को लगाना बिल्कुल अनिवार्य है। इसके बाद आप मंजन करिए, मुँह धोइए, स्नान करिए, जो मर्जी कर सकते हैं, लेकिन बेड पर बैठे बैठे थूक को लगाना है, जबकि आपको थूकने से पहले क्रिया करना है। और दिन में तीन चार बार आप अपने थूक को आज्ञा चक्र पर लगावें। मित्रों, यह क्रिया अगर आप एक सप्ताह कर लेते हैं तो आप देखें किसी को भी बस में कर सकते हैं। जहाँ जाएँगे, यह जो है दिव्य शक्ति, आकर्षण, सम्मोहन शक्ति से सबको अपने तरफ़ आकर्षित कर लेगा। अगर मित्रों किसी को नाम के द्वारा करना चाहते हैं तो सुबह उठते ही बेड पर बिना थूके हुए इस थूक को उस व्यक्ति का सात बार नाम लेकर लगावें। और यही क्रिया दिन में आप चार पांच बार करिए, फिर देखिए दिव्य शक्ति अपने ही शरीर से प्रकट हो जाएगी। तो मित्रों, यह दिव्य शक्ति अपने शरीर के अंदर ही छुपी हुई है। इसको प्रकट करने का सबसे उत्तम तरीका यही है। अब यह शरीर अपने ही दिव्य शक्ति से वशीकरण, सम्मोहन, आकर्षण से भरपूर हो गया। इसमें कोई तंत्र मंत्र टोटका की जरूरत नहीं है। तो यह एक दिव्य शक्ति अपने शरीर के अंदर है मित्रों, तो आप इसे प्रकट करिए और इससे काफ़ी लाभ उठावें। तो मित्रों, इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।